सो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे एक स्क्रिप्ट के बारे में जिसका नाम है Wind. तो Wind क्या करेगी कि जैसा आप इसके नाम से समझ पा रहे हैं और स्क्रीन पे आप पैनल भी इसका देख पा रहे हैं, मैं आपको भी दिखाता हूँ कि ये क्या काम करती है। तो Wind से जैसे आप समझ पा रहे हैं कि Wind क्या होती है, हवा का झोंका जैसा होता है। तो ये क्या करेगी, ये आपको एक हवा के झोंके जैसा जो है आपको एक Wind का इफेक्ट देगी डिफरेंट डिफरेंट प्रीसेट में। सो पहले मैंने आप एक इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर रखा है टेक्स्ट के ऊपर में, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर जो है आगे बात करेंगे स्क्रिप्ट की बात। सो ये देखिए, ये टेक्स्ट कुछ इस तरीके से Wind के इफेक्ट में आपको बाहर लेके जाएगी, कुछ इस तरीके से। so, अब क्या ये स्क्रिप्ट है, कैसे इसको यूज करना है, उसी पे बात करते हैं। सो, इसको यूज करने के लिए क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे जो है इसको टेक्स्ट पे यूज किया है। आप चाहें तो इसको लेयर पे यूज कर सकते हैं, टेक्स्ट पे यूज कर सकते हैं, वेक्टर पे यूज कर सकते हैं, वीडियो पे या किसी शेप लेयर पे भी यूज कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे कुछ इंडिविजुअल कैरेक्टर्स को टाइप किया हुआ है, लाइक क्रिएटिव वर्ड मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि मेरे चैनल का नाम भी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने आठ यहाँ पे जो है वर्ड अलग अलग लिखे हुए हैं। अगर आप इसको देखेंगे कुछ इस तरीके से, तो मैंने अलग अलग इसको यहाँ करने का मतलब ये है कि मैं सारे कैरेक्टर को इंडिविजुअली जो है मूव आउट कराना चाहता हूँ। सो यहाँ पे देखिए जब आपके लेयर तैयार होंगे तो यहाँ पे आपको Wind में चले जाना है यहाँ पे। तो इसको जब आप डाउनलोड करेंगे, मैं आपको अभी दिखाता हूँ कहाँ से इसको डाउनलोड करना है। और डाउनलोड करने के बाद में आपको इसको स्क्रिप्ट में, स्क्रिप्ट यूआई पैनल्स में आपको इसको ले जाकर पेस्ट करना है। और उसके बाद में आपका विंडो में यहाँ पे आपको दिखेगा लास्ट में जाकर के ये रहा Wind G S X dot bin. So यहाँ पे क्या है कि आपको जो है प्रीसेट, आपको यहाँ पे सबसे पहले प्रीसेट दिखता है। तो प्रीसेट में आपको जो है सेवनटीन टाइप के प्रीसेट मिलेंगे। तो यहाँ देखिए बहुत सारे प्रीसेट हैं आपको, पहले मैं आपको बाय डिफॉल्ट दिखा देता हूँ, फिर एक और भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो जो सबसे पहले ब्रिजे को ले लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको जो है एनिमेट के लिए ऑप्शन मिलता है इन एंड आउट के लिए। तो जैसा मैंने आपको दिखाया है अभी शुरू में डेमो में, तो वो आउट के लिए था। आप चाहें तो बाहर से टेक्स्ट को इन भी करा सकते हैं, मैं उसका भी आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिखा दूंगा। तो पहले आपको आउट वाला दिखा देता हूँ। डायरेक्शंस आपको यहाँ पे मिलती हैं, टेन टाइप की डायरेक्शंस मिलती हैं, left right up down back forth, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। तो अभी के लिए इसको राइट डायरेक्शन ले लेते हैं। ड्रिफ्ट का ऑप्शन मिलेगा आपको। आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, मैं सारे आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, बट आपको जो है ओवरऑल यहाँ पे बता देता हूँ। डिस्टेंस कितना चाहिए आपको, आप डिस्टेंस को यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। लाइक मैं थोड़ा सा इसको बढ़ा देता हूँ। स्पीड आपको कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पे, इसका स्पिन जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं, कियोस जो इसका कम ज़्यादा कर सकते हैं, फ्लटर इसका कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ पे वेरिएशन जो है इसका कम ज़्यादा कर सकते हैं, और ड्रिफ्ट डिस्टेंस भी आप यहाँ पे इसको जो है अपना अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए अब मैं फिर से इसको, अब इसको यूज कैसे करना है, जब आपने सारी सेटिंग्स आप यहाँ पे कर लेंगे तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है, अपने कंपोजिशन को सिलेक्ट कर लेना है और इसको जो अप्लाई पे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये आ, कुछ सेकंड के लिए एक्टिविटी करेगा आपका After Effects. और उसके बाद में ये जितने भी आपको लेयर्स हैं ये सारे यहाँ पे हाइड हो जाएंगे और आपको यहाँ पे जस्ट एक लेयर यहाँ पे दिखेगा। सो देखिए कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देखिए Wind मास्टर यहाँ पे आपको एक दिख रहा है और अब जो है आप इसको सिलेक्ट करके आ, स्टार्ट करेंगे तो ये जो है आपको विंड का इफेक्ट देना स्टार्ट कर देगा। सो, ये आपका एक मेथड था जो मैंने आपको दिखाया था बिगिनिंग में। अब जो है मैं आपको दूसरा वाला दिखा देता हूँ कि दूसरा वाला कैसे काम करेगा। सो देखिए यहाँ पे आ, ये आउट हो गया है। अब क्या करेंगे, अब करते हैं रिस्टोर वापस से। ये जो है मैंने आपको आउट का दिखाया, अब मैं आपको एक इन का दिखा देता हूँ। तो लाइक हम प्रीसेट चेंज कर देते हैं, ब्लास्ट कर देते हैं और एनिमेट जो है हम इसको इन कर देते हैं और डायरेक्शन जो ऑल रखते हैं और इसका जो स्पीड थोड़ा सा मैं कम कर देता हूँ ताकि आपको ईजिली वो इफेक्ट दिखे। और उसके बाद में क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे जाएंगे और इसको जो है अप्लाई कर देंगे और फिर से ये सेम एक्टिविटी करेगा आपका After Effects. और वेट करते हैं इसके फिनिश होने का। जब ये फिनिश हो जाएगा तो फिर मैं आपको इसका इनका इफेक्ट भी यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो देखिए ये हो गया है। तो अब इसको जो है यहाँ पे अगर हम प्ले करेंगे तो ये क्या करेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। क्योंकि स्पीड मैंने थोड़ी स्लो करी है तो एक थोड़ा स्लो आएगा यहाँ पे। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखेगा। ये देखिए क्योंकि स्पीड स्लो थी तो ये स्लो डायरेक्शन में आपको यहाँ पे दिखेगा कुछ इस तरीके से। ये देखिए तो ये आपका इनका इफेक्ट जैसा मैंने आपको दिखाया था। और इस तरीके से यहाँ पे आपको जैसे मैंने बताया कि सेवनटीन प्रीसेट मिलेंगे, दो आपको एनिमेट करने के लिए मिलेंगे इन एंड आउट के लिए। डायरेक्शंस आपको यहाँ पे दस मिलती हैं। आप किसी भी इस पे अप्लाई कर सकते हैं, लेयर पे, टेक्स्ट पे, वेक्टर पे, वीडियो पे या शेप लेयर पे। सेटिंग सारी आपके सामने है। हाँ, जब आपका इफेक्ट फाइनल हो जाएगा, लाइक आपने कोई भी इफेक्ट को चूज कर लिया है, लाइक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, लाइक ब्लास्ट ले लेते हैं, ब्लास्ट को आउट करेंगे, स्पीड थोड़ी सी इसकी बढ़ा देंगे। जब आपका डिस्टेंस थोड़ा कम कर देंगे, डिस्टेंस बहुत ज़्यादा था लास्ट टाइम, इसको जैसे ही अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के बाद में क्या है कि यहाँ पे आ, आपको लगता है कि आपका इफेक्ट अब फाइनल हो गया है। उसके बाद में आपको क्या करना है, सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा बेक का, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको उसको क्या करना है, लास्ट में जाकर के जब आपका इफेक्ट फाइनल हो जाएगा तो आपको उसको बेक कर देना है। बेक से आप वर्ड से भी समझ जाएंगे इसके बेक का मतलब क्या है कि मतलब पक गया हमारा खाना, अब हमको जो है उसको फाइनली उसको बेक कर देना है। तो उसके बाद में आपका इफेक्ट जो है रेडी हो जाएगा, आप उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। डाउनलोड कहाँ से करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ पे से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ए आई स्क्रिप्ट हाइफन विंड करके यहाँ पे इफेक्ट है, यहाँ से जाकर के आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको जो है फ्री में यूज कर सकते हैं अप टू टेन लेयर्स। उसके बाद में अगर आपको अप टू टेन लेयर्स आपको यूज करना है तो आपको इसका जो है लाइसेंस वर्जन खरीदना पड़ेगा, but up to ten layers ये फ्री है, आप उसको टेन लेयर्स तक अप्लाई कर सकते हैं फ्री में इसको डाउनलोड करके। इंस्टॉलेशन के लिए मैंने आपको बता दिया है, आप वहाँ से उसका गाइड भी आपको मिल जाएगा। जब उसको डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे भी वो आपको बता देता है कि आपको कहाँ पे जाके उसको इस फाइल को पेस्ट करना है। बेसिकली After Effects में जाना है, आपको स्क्रिप्ट में जाना है, स्क्रिप्ट यूआई पैनल में जाकर के वहाँ पे इस फाइल को पेस्ट कर देना है, तो आपको ये विंडो में दिखनी शुरू हो जाएगी।